आज पांचवा दिन समाप्त होने को आया है और सिलक्यारा Tunnel में लगातार ऑपरेशन इस समय फुल स्विंग में चल रहे हैं, जिससे जल्दी से जल्दी जो वर्कर्स हैं उनको निकाला जा सके और वो अपने घर लौट सकें। आपको ताज़ा जानकारी देते हैं कि अब तक तीन पाइप जो हैं, जो ह्यूम पाइप्स हैं 900 एमएम के, उनको सक्सेसफुली इंसर्ट कर दिया गया है डेब्रीज में और चौथे पाइप की तैयारी हो रही है, उसको वेल्डिंग हो रही है। आपको पूरा प्रोसेस समझाते हैं। दरअसल जो पाइप जब उसको इंसर्ट किया जाता है, उसके साथ जब इंसर्ट करने के बाद उसके साथ दूसरा पाइप वेल्ड किया जाता है और वेल्डिंग जो है वो कमज़ोर ना हो, इसके लिए एक पैच वर्क भी किया जा रहा है ताकि पाइप की ग्रिप मजबूत हो सके। जब दूसरा पाइप एंटर करता है तो फिर उसके साथ तीसरा अटैच किया जाता है और ऐसे ही करते करते करीब 12 पाइप अटैच किए जाने हैं, क्योंकि 70 मीटर के करीब दूरी तय की जाएगी, जिससे कि कुछ रूम जो है वो वर्कर्स को भी मिल सके और वो लेबरर्स उस पाइप के माध्यम से ऊपर की तरफ आ, आ सकें। आपको बता दें कि Tunnel का जो स्ट्रक्चर इस तरह से है कि अभी जहां पर डेब्रीज फंसी हुई हैं वो एरिया अपस्ट्रीम में है और जो पाइप्स जा रहे हैं वो डाउन स्ट्रीम की ओर जा रहे हैं। तो तीसरे पाइप या चौथे पाइप के इंसर्ट होने के बाद ये प्रोसेस काफ़ी स्मूथ हो जाएगा और संभावना जताई जा रही है कि इसके बाद तेज़ी से रेस्क्यू ऑपरेशन स्टार्ट हो सकेगा। जैसा कि पहले आशंकाएं जता रही थी कि डेब्रीज में उनकी कुछ मशीन्स फंसी हो सकती हैं, लेकिन हमारे सूत्रों ने बताया है कि मशीन जो है वो बीच के अलाइनमेंट नहीं बल्कि लेफ्ट और राइट के अलाइनमेंट में है। तो आशंका जताई जा रही है कि जल्दी से जल्दी अगर ऑगर मशीन जो है वो लगातार काम करती है और कोई रुकावट नहीं आती है तो रेस्क्यू ऑपरेशन बहुत जल्दी पूरा हो सकेगा और हम देखेंगे कि जो लेबरर्स पिछले कई दिनों से डेब्रीज के पीछे ट्रैप हो रखे हैं वो वापस आएंगे और अपने घर वालों को मिल सकेंगे और खुशी का माहौल हम देख सकेंगे। Uttarkashi से ओमकार बहुगुणा के साथ अंकित शर्मा, Aaj Tak.